यदि आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुके हैं कि आपके मोबाइल में काफ़ी ज़्यादा एड्स आते हैं, जब भी आप कोई एप्लीकेशन चलाते हो या फिर ब्राउजिंग करते हो तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आपको एड्स नज़र आते होंगे, पॉपअप नज़र आते होंगे और mobile screen पर भी आपको काफ़ी ज़्यादा एड्स नज़र आते होंगे। अब इन ads को, इन पॉपअप्स को कैसे ब्लॉक करना है, इसके बारे में मैं आज आपको इस वीडियो में पूरी डिटेल्स से बताने वाला हूं। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सेटिंग्स बताने वाला हूं। उन स्टेप्स को आपको फॉलो करना है अपने मोबाइल में और 100% आपके मोबाइल में सभी एड्स और पॉपअप्स आना हमेशा के लिए बंद हो जाएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यार, यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना एंड यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलिए दोस्तों, आज का ये वीडियो बिना देर किए स्टार्ट करते हैं।
गाइस सबसे पहले आपको यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है, क्योंकि क्रोम ब्राउज़र से ही हमें ज़्यादातर एड्स एंड पॉपअप शो होते हैं। यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है और सेटिंग्स पर आपको चले जाना है। Then आपको यहाँ पर साइट सेटिंग पर नीचे की तरफ आना है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको एड्स नज़र आएगा, इसे आपको यहाँ से टर्न ऑफ कर देना है। Then आपको यहाँ पर बाहर आ जाना है एंड पॉपअप्स एंड रीडायरेक्ट्स पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है और इसे भी आपको टर्न ऑफ कर देना है। पॉपअप्स एंड रीडायरेक्ट्स का मतलब होता है कि यदि हम कोई भी एप्लीकेशन चलाते या यहाँ पर कोई लिंक वगैरह यहाँ पर हमारे से क्लिक हो जाती है तो वो हमें रीडायरेक्ट कर देती है, तो इसे ऑफ करने से हम किसी भी पेज पर रीडायरेक्ट नहीं होंगे। Then guys आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स ओपन करना है। वहाँ पर दोस्तों आपको टाइप करना है डिस्प्ले ओवर अदर ऐप्स। यदि मिल जाता है तो ठीक है, वरना यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है टाइप करके display over other apps. Then दोस्तों यहाँ पर आपको डिस्प्ले ओवर अदर ऐप्स पर क्लिक करना है। डिस्प्ले ओवर अदर ऐप्स पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर बहुत सारी एप्लीकेशंस आपको यहाँ पर नज़र आएगी। ये एप्लीकेशंस हमारे मोबाइल के बैकग्राउंड्स में चलती रहती है, हमें पता नहीं होता है, स्क्रीन रिकॉर्ड्स वगैरह करती रहती है और डाटा कलेक्ट करती रहती है, जिसके थ्रू हमें यहाँ पर एड्स नज़र आते हैं, पॉपअप शो होने लगते हैं। तो आपको जितनी भी यहाँ पर ऐप्स नज़र आ रही है उन्हें सबको दोस्तों आपको यहाँ पर ऑफ़ कर देना है। जैसे कि यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा मेरा सभी एप्लीकेशंस यहाँ पर टर्न ऑफ है। Then आपको यहाँ पर बाहर आ जाना है और यहाँ पर आपको गूगल्स नज़र आएगा, यदि नहीं आता है तो आपको सर्च कर लेना है। यहाँ गूगल का ऑप्शन नज़र आएगा, इस पर आपको टैप करना है और ये यहाँ पर हमारा सामने गूगल का पेज ओपन हो गया है। यहाँ गूगल ने खुद हमें एड्स ब्लॉक करने के लिए, बंद करने के लिए ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पर एड्स के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। पर आपको डिलीट एडवर्टाइजिंग आईडी पर क्लिक करना है और इसे डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद में आपके सामने गेट न्यू एडवर्टाइजिंग आईडी यहाँ पर आपको शो होगी। एडवर्टाइजिंग आईडी रहती है तो हमें एड्स दिखाई देते हैं, पॉपअप शो होते हैं। और एडवर्टाइजिंग आईडी यदि आपकी डिलीट हो गई है तो आपके मोबाइल में कोई भी एड्स नहीं आएंगे और कोई भी पॉपअप शो नहीं होंगे। Then आपको यहाँ से बाहर आ जाना है। इस यहाँ पर आपको मैनेज your Google account पर क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद में आपको डाटा एंड प्राइवेसी के ऑप्शन पर यहाँ पर आ जाना है।
यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपको हिस्ट्री सेटिंग दिखेगी, वेब एंड ऐप एक्टिविटी दिखेगी, लोकेशन हिस्ट्री देखे दिखेगी। यहाँ से ये गूगल को सब पता होता है कि क्या हम एक्टिविटी कर रहे हैं, क्या सर्च कर रहे हैं, उसी के थ्रू हमें सारे एडवर्टाइजमेंट दिखाई देते हैं। यदि हम कुछ अमेज़ॉन से परचेस करेंगे तो वो अमेज़ॉन के थ्रू हमें एडवर्टाइजिंग दिखाएगा। यदि आप कुछ भी वहाँ पर सर्च करते हो तो उसी के थ्रू वहाँ पर आपको एड्स दिखाई देते हैं, पॉपअप शो होते हैं। इनको सभी को आपको पॉज कर देना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर किया हुआ है। Then आपको एक और कमाल की चीज़ दिखाता हूँ। यहाँ पर जब आप नीचे आओगे तो माई एड सेंटर दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ये अभी यहाँ पर टर्न ऑन है, ठीक है। यहाँ पर आपका के सभी इंफॉर्मेशंस गूगल कलेक्ट करता है, जैसे कि जेंडर क्या है, कितनी एज है, कि, क्या लैंग्वेजेस आप यूज़ कर रहे हो। नीचे की तरफ यहाँ पर आप आओगे तो रिलेशनशिप्स, हाउस होल्ड सब यहाँ पर आपको दिखाई देगा। यहाँ पर इनके पास इंफॉर्मेशन नहीं है क्योंकि मैंने यहाँ पर सभी टर्न ऑफ किया हुआ है। यहाँ से दोस्तों आपको यहाँ पर इसे टर्न ऑफ कर देना है। टर्न ऑफ करने के बाद में आपको बाहर आ जाना है। अब इससे दोस्तों आपके हंड्रेड परसेंट यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट ब्लॉक हो जाएंगे, बंद आना हो जाएंगे। यदि फिर भी बंद नहीं होते हैं तो आपको कम्प्लीटली बाहर आ जाना है यहाँ से, और आपको दोस्तों सर्च करना है D N S, private D N S का ऑप्शन नज़र आएगा, ठीक है। ये देखिए D N S, private D N S, इस पर आपको क्लिक करना है और इसे private D N S provider host name पर क्लिक करके आपको जो भी नाम देना है वो कर देना है और यहाँ से आपको सेव कर देना है, जिससे कि आपके एड्स आना यहाँ पर बंद हो जाएंगे। गाइस यदि आपके एड्स आना बंद नहीं होते हैं तो आपको प्ले स्टोर से एड्स ब्लॉकर एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है, जिस पर 10 मिलियन डाउनलोडर है। यहाँ से ये एप्लीकेशन आपके जितने भी मोबाइल में फालतू एड्स आते हैं, पॉपअप्स आते हैं, वो सभी ब्लॉक कर देगी, बंद कर देगी। 200% आपके यहाँ पर सभी एड्स बंद हो जाएंगे, पॉपअप्स आना बंद हो जाएंगे।
I hope दोस्तों आपको आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल गया होगा। यदि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो, थोड़ा बहुत भी नॉलेज मिला हो, तो प्लीज यार वीडियो को लाइक जरूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहता हूँ एंड अपना सपोर्ट जरूर दिखाना। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।